हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी जीके के मिक्स प्रश्नों की होने वाली है और आज की क्लास में हम जीके के top 30 very very important question discuss करने वाले हैं। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आप सभी के लिए हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कल की क्लास में ये वाला प्रश्न आप सभी को होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। जीवाश्म का अध्ययन कहलाता है। अगर आप सभी ने कल इसका आंसर ऑप्शन सी दिया था पेलियोन्टोलॉजी, आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, राइट। और देखिएगा कल की क्लास थोड़ी सी हार्ड लेवल की हो गई थी, तो कभी कभी देखिए हार्ड लेवल चल जाता है। आप सभी बहुत सारे कमेंट कर रहे थे कि इतना हार्ड लेवल नहीं आता है, तो ज़्यादा हार्ड लेवल नहीं था, मैंने सिर्फ एक या दो पॉइंट थोड़ा सा मीडियम लेवल इंक्रीज़ किया था। परंतु आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी बिल्कुल आर्मी के पैटर्न पर होने वाली है। सभी के सभी टेस्ट कंप्लीट लगाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो देखिएगा प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 25 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर। आज की लैंग्वेज हमारी हिंदी रहने वाली है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन है शिप्रा नदी, कोसी नदी, हुगली नदी या फिर झेलम नदी। आंसर मैच करिएगा। अगर आप सभी ने यहाँ पे ऑप्शन सी आंसर दिया है हुगली नदी, आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। कोलकाता जो है यह हुगली नदी के किनारे स्थित है। साथ में आपको शिप्रा नदी पता होनी चाहिए। मध्य प्रदेश का उज्जैन शहर, मध्य प्रदेश का उज्जैन शहर किस नदी के किनारे है? तो शिप्रा नदी के किनारे स्थित है। झेलम नदी के किनारे कौन सा शहर है? तो श्रीनगर झेलम नदी के किनारे स्थित है। और कोसी नदी का उपनाम क्या है? कोसी नदी को बिहार का शोक बोला जाता है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। ये जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताए जा रहे हैं ये अपने आप में एक प्रश्न है और आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके सामने, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को, 31 मई, 11 जुलाई, 14 नवंबर। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। साथ में 31 मई का भी ध्यान रखिएगा, विश्व तंबाकू निषेध दिवस, विश्व तंबाकू निषेध दिवस। 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस। और 14 नवंबर आप सभी को पता है बाल दिवस मनाते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए। लिग्नाइट किसका एक प्रकार है? लोहे का, कोयले का, सल्फर का या फिर चांदी का?
लिग्नाइट क्या है? लिग्नाइट कोयले का एक प्रकार है। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आंसर मैच करते जाइए, क्या सभी ऑप्शन बी को आंसर कर रहे हैं? और देखिएगा लिग्नाइट को क्या बोला जाता है? भूरा कोयला बोला जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने स्क्रीन पर, और फिर से इन 30 प्रश्नों के बाद एक प्रश्न होमवर्क के लिए मिलेगा, होमवर्क लेकर जाइएगा। आज की क्लास में देखिए 25 प्लस टारगेट आपका आना ही चाहिए। आज की क्लास बिल्कुल आर्मी के लेवल के अकॉर्डिंग प्रिपेयर की है। क्वेश्चन नंबर 4 है, राजा राम मोहन राय को किसने युगदूत कहा था? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सरदार पटेल। राजा राम मोहन राय को किसने युगदूत कहा था? तो यहाँ पे जो भी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं सुभाष चंद्र बोस, उनका आंसर करेक्ट है। देखिएगा राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक भी कहा जाता है। आधुनिक भारत का जनक किसे बोलते हैं? तो राजा राम मोहन राय को बोला जाता है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 5, गांधी जी ने कितनी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? Super important. Gandhi ji कितनी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर रहेगा। गांधी जी कुल एक बार ही कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, 1924 के कर्नाटक के बेलगांव अधिवेशन में गांधी जी ने अध्यक्षता की थी, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आपसे सन भी पूछ सकता है, आपसे जगह भी पूछ सकता है कि कहाँ से अध्यक्षता की थी। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, बायोगैस में मुख्यतः कौन सी गैस विद्यमान होती है? ब्यूटेन, प्रोपेन, मीथेन या फिर एथेन। तो बायोगैस में मुख्य रूप से मीथेन गैस होती है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। मीथेन का फॉर्मूला भी पता होना चाहिए, CH4 होता है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। 7 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, हड्डियों एवं दांतों की संरचना के लिए आवश्यक है मैंगनीज, मैग्नीशियम, सल्फर, कैल्शियम। इनमें से क्या हड्डियों एवं दांतों की संरचना के लिए आवश्यक है? तो ऑप्शन आप सभी का डी राइट आंसर होना चाहिए। क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? कैल्शियम हड्डियों और दांतों की संरचना के लिए अति आवश्यक है।
क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने, कनिष्क किस वंश का सबसे प्रतापी शासक था? ऑप्शन देखिए, गुलाम वंश, खिलजी वंश, कुषाण वंश, मौर्य वंश। आंसर सभी का करेक्ट आना चाहिए इस प्रश्न का। कनिष्क किस वंश का सबसे प्रतापी शासक था? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक था। और कनिष्क के बारे में आपको दो चीज़ें और पता होनी चाहिए आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि देखिए, भारतीयों के लिए सिल्क मार्ग किसने बनवाए थे? तो कनिष्क ने बनवाए थे। ये एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है पहले। और दूसरा पता होना चाहिए 78 ईस्वी में कनिष्क ने ही शक संवत प्रारंभ किया था। क्लियर है सभी को? चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा आपके सामने स्क्रीन पर है। लॉर्ड मैकाले शिक्षा पद्धति कब लागू हुई थी? लॉर्ड मैकाले शिक्षा पद्धति कब लागू हुई थी? ऑप्शन है 1835, 1847, 1853, 1871। तो देखिए लॉर्ड मैकाले शिक्षा पद्धति जो है यह 1835 में लागू हुई है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन ए को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर 10 देखिए जी सामने स्क्रीन पर, सुनील गावस्कर का संबंध किस खेल से है? हॉकी, बैडमिंटन, कबड्डी या फिर क्रिकेट? सुनील गावस्कर का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन आपका डी यहाँ पे परफेक्ट आंसर रहेगा, क्रिकेट से है। अब सुनील गावस्कर से रिलेटेड दो क्वेश्चन और एग्जाम में पूछे जाते हैं इनके उपनाम से रिलेटेड। सुनील गावस्कर को सनी के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखिएगा, सनी के नाम से सुनील गावस्कर को जानते हैं। और एक और इम्पोर्टेंट है लिटिल मास्टर, लिटिल मास्टर भी सुनील गावस्कर का ही उपनाम है। ये दोनों पॉइंट आपको पता होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर है, लाइफ डिवाइन के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अरविंद घोष, खुशवंत सिंह या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी। लाइफ डिवाइन के लेखक कौन हैं? ऑप्शन बी जिन्होंने यहाँ पे आंसर दिया है अरविंद घोष, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक अरविंद घोष हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखिएगा सामने स्क्रीन पर, टीबिया नामक अस्थि कहाँ पाई जाती है? सबसे इजी क्वेश्चन है ये, सबसे आसान प्रश्न है, कई बार एग्जाम में आया है और पता नहीं कितनी बार हमारे द्वारा भी क्लास में करवाया गया है। टीबिया नामक हड्डी आपके पैर में पाई जाती है। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे परफेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 13 है, घूमर किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल।
तो घूमर जो है यह राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। जो भी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं उनका आंसर करेक्ट है। साथ में गुजरात से रिलेटेड भी ध्यान रखिएगा, दो लोक नृत्य ऐसे हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक है आपका गरबा नृत्य जो एग्जाम में पूछा जाता है, गुजरात में होता है, और दूसरा है डांडिया, ये भी गुजरात में ही होता है। महाराष्ट्र से रिलेटेड भी दो लोक नृत्य ऐसे हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक है आपका तमाशा लोक नृत्य जो कि महाराष्ट्र में होता है, और दूसरा जो है वो है लावणी। ध्यान रखिएगा, सभी इंपॉर्टेंट है। 14 नंबर क्वेश्चन देखिए जी आपके सामने, आनंद भवन का संबंध किससे है? जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, गौतम बुद्ध, रामकृष्ण परमहंस। ऑप्शन आपका एक करेक्ट आंसर रहेगा, आनंद भवन का संबंध जवाहरलाल नेहरू से है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 है आपके सामने स्क्रीन पर, एलिफेंटा जलप्रपात किस राज्य में अवस्थित है? ऑप्शन देखिए, मिजोरम, मणिपुर, मेघालय, तमिलनाडु। जल्दी से आंसर करिए, क्या आंसर करेंगे? एलिफेंटा जलप्रपात किस राज्य में है? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, मेघालय। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। चलिए 17 नंबर क्वेश्चन है, शांति पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है लाला लाजपत राय, लाल बहादुर शास्त्री, जयप्रकाश नारायण, चितरंजन दास। जल्दी से आंसर करिएगा, क्या आंसर करेंगे? तो देखिए शांति पुरुष के नाम से लाल बहादुर शास्त्री को जाना जाता है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा। साथ में लाला लाजपत राय का भी पता होना चाहिए, इन्हें पंजाब केसरी कहा जाता है। पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जाना जाता है। जयप्रकाश नारायण को बोला जाता है लोकनायक। और चितरंजन दास आप सभी को पता होना चाहिए, देशबंधु चितरंजन दास का उपनाम है। चलें आगे, 17 नंबर क्वेश्चन देखिए, डायनेमो का आविष्कार किसने किया था? John Dalton, Alfred Nobel, Michael Faraday, Rutherford. तो देखिए डायनेमो का आविष्कार किया है माइकल फेराडे ने। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर रहेगा। और देखिएगा इसी से रिलेटेड एक और नाम आता है डायनामाइट। डायनामाइट, तो डायनेमो और डायनामाइट दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। डायनेमो जो है माइकल फेराडे है और डायनामाइट आपका अल्फ्रेड नोबेल है। जॉन डाल्टन ने क्या किया है? परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? जॉन डाल्टन ने किया है।
18 नंबर क्वेश्चन देखिए, पानी से बर्फ बनना किसका उदाहरण है? भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, वाष्पीकरण, इनमें से कोई नहीं। पानी से बर्फ बनना किसका उदाहरण है? तो ऑप्शन आपका ए राइट आंसर रहेगा यहाँ पे, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 19 है आपके सामने स्क्रीन पर, कायदे आजम किसको कहा गया है? ऑप्शन देखिए, समुद्रगुप्त, जगजीवन राम, मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली। कायदे आजम किसे कहा गया है? तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को कहा गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। अब एक क्वेश्चन और एग्जाम में बनता है कि मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि किसने दी थी? जल्दी से आंसर कमेंट करिए। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि किसने दी? आंसर कमेंट करिए। तो आंसर मैच करिएगा, मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि महात्मा गांधी ने दी थी। किसने दी थी? महात्मा गांधी ने। 20 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का बगीचा किस शहर को कहते हैं? मद्रास, चेन्नई, बेंगलुरु, अहमदाबाद। आज बता दीजिए आज के प्रश्नों का लेवल सही है ना? ऐसा ही लेवल रखे क्लास में या इससे भी लो कर दूं अब? भारत का बगीचा किस शहर को कहते हैं? तो ये बोला जाता है बेंगलुरु को। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है आपका। 21 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान स्थित है? चेन्नई, बेंगलुरु, अहमदाबाद, सूरत। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा जी सामने स्क्रीन पर, राष्ट्रगान सर्वप्रथम किस अधिवेशन में गाया गया था? Super important. Kolkata अधिवेशन, मद्रास अधिवेशन, कानपुर अधिवेशन या फिर लाहौर अधिवेशन। तो देखिएगा भारत का राष्ट्रीय गान क्या है पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो भारत का राष्ट्रीय गान है जनगणमन, राइट। इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है वो है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर इसके लेखक है। अब दूसरी चीज़ आपको पता होनी चाहिए, 27 दिसंबर 1911 में ये कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। ऑप्शन आपका ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। उस समय कोलकाता को कलकत्ता कहा जाता था, आपको ये पता होना चाहिए। 23 नंबर क्वेश्चन है जी आपके सामने स्क्रीन पर, मुक्केबाजी कहाँ खेली जाती है? मुक्केबाजी कहाँ खेलते हैं? कोर्ट में, डायमंड में, रिंग में, फील्ड में।
तो देखिएगा, जो मुक्केबाजी का मैदान है उसको बोला जाता है ring. Option C correct answer है। साथ में कोर्ट का भी पता होना चाहिए। कोर्ट में देखिएगा बैडमिंटन और टेनिस ये आपका कोर्ट में खेला जाता है। डायमंड में भी आप सभी को पता होना चाहिए, बेसबॉल डायमंड में खेला जाता है, यानी कि जो बेसबॉल का मैदान है उसको डायमंड बोलते हैं। फील्ड में क्या है? हॉकी है, फुटबॉल है, ये आपका फील्ड में खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 24, चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय, कनिष्क। ऑप्शन सी जो आंसर दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाहियान भारत आया था। 25 नंबर क्वेश्चन, पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन हैं? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सरदार पटेल। सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक ज़रूर करिएगा। आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू हैं। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है यहाँ पर। 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? और इसका पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा। आज Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए, बुध और शुक्र इन दोनों ग्रह के कोई भी उपग्रह नहीं है। ऑप्शन आपका सी परफेक्ट आंसर है। 27 नंबर क्वेश्चन देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ है? New Delhi, Dehradun, Kolkata, Mumbai. Reserve Bank of India का मुख्यालय कहाँ है? और उससे पहले पता होना चाहिए कि 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी कोलकाता में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मुंबई में है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 28 है जी सामने, ग्रेट बैरियर रीफ किस महासागर में पाया जाता है? ऑप्शन देखिए, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर रहेगा, ग्रेट बैरियर रीफ प्रशांत महासागर में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 29 है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। स्वतंत्र भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? जॉर्ज पंचम, Clement Attlee, Winston Churchill, Ramsay MacDonald.
तो भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा, क्लीमेंट एटली। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। और विंस्टन चर्चिल आपको पता होना चाहिए सेकंड वर्ल्ड वॉर के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। रैमजे मैकडोनाल्ड कब थे? तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे, तीनों गोलमेज सम्मेलन उसके अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर 30 है आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए, होमवर्क लेकर जाइएगा, पहले इसका आंसर करिए। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन हैं? दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद, अश्वघोष। ऑप्शन आप सभी ने ए को आंसर दिया है दयानंद सरस्वती, आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। तो दोस्तों ये थे आपके आज के टॉप 30 जीके के मिक्स प्रश्नों का टेस्ट। आज जरूर कमेंट करिएगा कि आज के सेशन का लेवल कैसा था, आज की क्लास आपको कैसी लगी, इन 30 प्रश्नों में आपने कितने स्कोर करेक्ट किए हैं। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है? 60 minute, 65 minute, 90 minute, 70 minute. अब देखिए जिनकी जीके अपडेट चल रही है, जिनकी जीके अपडेट है वो इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। चलिए तो यही था आज का सेशन, मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।